नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। आज मैं बताने जा रहा हूँ बच्चों की कामयाबी के लिए माँ क्या करे। तो ये पहला उपाय है, जैसे नौकरी, पढ़ाई या बच्चे की बुरी संगति में पड़ जाना और माँ बाप का बात ना मानना, फिर बच्चे दूसरे के कहने पे आने लग गए हैं और माँ बाप की इज्जत नहीं करता है। अगर ये सब करता है तो माँ को क्या करना। माँ जिस दिन भी आप संकल्प ले गए, बच्चे के नाम से एक संकल्प सूत्र अपने हाथों में ज़रूर बांधेंगे। पहले गंगा जल से आप हाथ साफ करेंगे, थोड़ी सी गंगा जल, थोड़ी सी चावल और थोड़ी सी लाल फूल। फिर आप हाथ को मुट्ठी से बंद ले, फिर आप बच्चे के नाम से संकल्प लेंगे। फिर आप कोई सा भी मंत्र ले सकते हैं, जैसे कि आप बोल सकते हैं ओम हंग हनुमते नमः, ओम गंग गणपते नमः, ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः, कोई सा भी मंत्र, ओम नमः शिवाय। लेकिन कोई सा भी मंत्र आप ले, ये आपको ग्यारह माला जपना है और सात दिन तक जपना रहेगा। लेकिन जाप करने से पहले आपको किसी भी पात्र में एक जल जरूर भर लेना है। अगर लोटा में आप भरे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। आप कोई माता का मंत्र पढ़ सकते हैं या फिर गायत्री मंत्र भी ले सकते हैं। फिर वो मंत्र पढ़ने के बाद जो पात्र में वो जल रखा होगा, वो जल को अपने बच्चे को पूरा पिला देना है। और ऐसा आपको सिर्फ एक सप्ताह करना है। फिर आप खुद चमत्कार देखोगे कि बच्चे के अंदर क्या-क्या परिवर्तन आ रही है। अगर उसको पढ़ाई में मन नहीं था तो पढ़ाई में मन लगने लगेगा। अगर आपका कोई बात नहीं मानता था वो आपका बात मानेगा, आपकी इज्जत करने लगेगा। मैं कोई दूसरा उपाय बताने जा रहा हूँ। आपको कोई भी एक ऐसा फल लेना जो सात दिनों तक ख़राब ना हो, जैसे कि नारियल। लेकिन इसमें आपको जल को पात्र में भरकर पिलाना नहीं है बच्चे को। आपको इस फल को रोज़ अपने हाथ पे लेना है और ग्यारह माला जप करना है। और ग्यारह माला जप करने के बाद उस फल को वापस वहीं पे रख देना है मंदिर स्थान पे। अगला दिन फिर वही सेम करना है। ये सिर्फ सात दिन के लिए करना है। फिर सातवां दिन ख़त्म होने के बाद आपको उस फल को अपने बच्चे को पूरा खिला देना है। इसमें आपको कौन सा मंत्र पढ़ना है? इसमें सिर्फ आपको ओम बस इतना ही बोलना है। ओम दिल से बोलना है और ये ग्यारह माला जप करना है। और मन में इच्छा रखना है कि आपके बच्चे से जुड़ी जो भी समस्या है वो जल्द से जल्द दूर हो जाए। सात दिनों बाद अगर वो फल जब बच्चा खाएगा वो इतना दिव्य फल हो जाएगा कि उस बच्चे में इतनी पवित्र शक्ति आएगी कि उसमें कुछ सुधार होने लगेगा और बुरी चीज़ों से दूर हो जाएगा। माँ के उपाय करने से बच्चों के जीवन की समस्या जल्द ही दूर हो जाती है।